Hello everyone, my name is Anurag Singh. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Transportation क्या होता है। तो Transportation का मतलब होता है हमारे शरीर में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और एक्सक्रीटिव मटेरियल्स, न्यूट्रिएंट्स को ट्रेवल कराना एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक, यही क्या कहलाता है? Transportation कहलाता है। यानी कि बॉडी के एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक ट्रांसपोर्ट करना इसेंशियल मटेरियल्स का ही क्या कहलाता है? Transportation. ह्यूमन बींग्स में Transportation Blood के द्वारा और लिम्फ के द्वारा होता है और टिश्यू फ्लूइड की मदद से होता है। लिम्फ और blood ही क्या करता है? पूरे बॉडी में हमारे ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। पहला कंपोनेंट है blood. Blood एक रेड विस्कस फ्लूइड होता है जो हमारे आर्टरीज और वेंस में पाया जाता है और आर्टरीज और वेंस के थ्रू ही क्या करता है, ये पूरे बॉडी में ट्रेवल करता है। Blood के चार कंपोनेंट होते हैं, plasma, red blood cells, white blood cells और Platelets. Plasma क्या होता है? Plasma वाटर के जैसा, अ, कलर सब्सटेंस होता है जिसके अंदर अदर मटेरियल जैसे कि डब्ल्यूबीसी, Platelets और आरबीसी पाए जाते हैं। यानी कि Plasma के अंदर लगभग 90 से 92% क्या प्रेजेंट होता है? वाटर प्रेजेंट होता है और 6 टू 8% इसके अंदर प्रोटीन होता है और उसके साथ साथ विटामिन इसके अंदर पाया जाता है और आरबीसी और डब्ल्यूबीसी और Platelets भी इसके अंदर डिसॉल्व होते हैं। आरबीसी को ही बोला जाता है क्या? इरेथ्रोसाइट्स। आरबीसी क्या कहलाता है? इरेथ्रोसाइट्स कहलाता है। और ये बाई कॉन्केव होता है शेप में और साइज में, और इसके पास न्यूक्लियस नहीं होता है और कोई भी सेल ऑर्गेनल्स इसके पास प्रेजेंट नहीं होती है। एक इम्पॉर्टेंट आयरन का बना हुआ पिगमेंट होता है जो हमारे आरबीसी में पाया जाता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? हीमोग्लोबिन, और जिसके वजह से blood कैसा होता है? रेड होता है। डब्ल्यूबीसी को बोलते हैं ल्यूकोसाइट। ल्यूकोसाइट फेगोसिटिक सेल्स कहलाते हैं जो हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट करते हैं किसी भी इन्फेक्शन से लड़ने के लिए और हमारे बॉडी को हार्मफुल जो फॉरेन मटेरियल्स होते हैं उससे भी प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। Platelets को बोला जाता है क्या? थ्रोम्बोसाइट्स। Platelets का फंक्शन होता है कि जब कभी भी हमारे बॉडी में कहीं पर भी कट हो जाता है तो उस कट को क्लॉट करने का काम कौन करता है? Platelets करता है और Platelets ही उस घाव को भरने में मदद करता है। तो Platelets मदद करता है क्लॉटिंग में। हमारे बॉडी में कहीं पर भी कट जाता है तो उस कटे हुए जगह को भरने का काम कौन करता है? Platelets करता है। और ऐसे करके चार कंपोनेंट हमारे blood में प्रेजेंट होते हैं, Plasma, WBC, Platelets, और आरबीसी। डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? वाइट ब्लड सेल्स, और आरबीसी का फुल फॉर्म रेड ब्लड। तो चार कंपोनेंट हमारे ब्लड में प्रेजेंट होते हैं, RBC, WBC, platelets, plasma. RBC को इराइथ्रोसाइट्स भी बोला जाता है और डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट बोला जाता है। और प्लाज्मा हमारे ब्लड में वाटर को कंटेन करता है 90 टू 80%। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। मेरे इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए ताकि मैं ऐसे और भी बहुत सारे वीडियोस बनाता रहूं। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।